हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. आज के इस वीडियो में आपके लिए एक गुड न्यूज़ है। HSSC की तरफ से एक बड़ी भर्ती का जो है Final Result declare कर दिया गया है, जो कि काफ़ी समय से पेंडिंग चल रहा था, तो उस Final Result को डिक्लेयर कर दिया गया है। और इसमें एक बड़ी अचंभित करने वाली बात भी है, जिसमें आप जो है हैरान हो जाओगे उस बात को देखकर, या आपको विश्वास नहीं होगा कि ऐसा भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ कि कौन सी भर्ती है, किस भर्ती का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। रोल नंबर्स भी आपको शो करूँगा, अगर आप अपना रोल नंबर्स चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपका जो है Final Result में अगर आपका रोल नंबर्स है तो इस मीन्स आप जो है सेलेक्टेड हो चुके हैं और आपका ज्वाइनिंग लेटर जल्द ही आपके पास पहुंच जाएगा। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। ये देखिए, HSSC की जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है बारह दो हज़ार पंद्रह, कैटेगरी नंबर है बारह, जिसमें फॉरेस्टर के एज ए फॉरेस्टर वन विभाग के अंदर ये भर्तियां निकली थी, जिसकी टोटल एक सौ बारह पोस्ट थी। ठीक है, तो इस भर्ती के लिए जो सबसे अचंभित करने वाली बात है या जो आश्चर्यचकित करने वाली जो बात है वो ये है कि आठ जुलाई को HSSC की तरफ से नोटिस आता है कैंडिडेट्स को इंटरव्यू के लिए बुलाने के लिए, उसका शेड्यूल जारी किया जाता है कि following candidates are called for interview. Thereafter नौ जुलाई को नेक्स्ट नोटिस आता है कि आठ जुलाई को HSSC ने जो नोटिस डाला है उसको कैंसिल समझा जाए, यानी कि उनके इंटरव्यू अब नहीं होंगे। और आज यानी कि दस जुलाई को ये नया नोटिस आता है जिसमें उसी भर्ती का, उसी एडवर्टाइजमेंट नंबर का जिसके लिए कैंडिडेट्स को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाना था, उसका Final Result declare कर दिया जाता है। तो इस बात पर जो है बहुत हैरानी होगी, लेकिन यही सच है, क्योंकि ऑफिशियल नोटिस या ऑफिशियल Final Result आपके सामने है स्क्रीन के ऊपर, और जो भी कैंडिडेट्स इस भर्ती से जुड़े हुए हैं वो अपना रोल नंबर्स यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। ये देखिए, दोबारा से मैं दोहरा देता हूँ, एडवर्टाइजमेंट नंबर बारह दो हज़ार पंद्रह, कैटेगरी नंबर बारह है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंदर एज ए फॉरेस्टर की वैकेंसीज थी, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट थी एक सौ बारह, जिसके अंदर जो है जनरल की टोटल तेरह पोस्ट थी। ये रोल नंबर्स मेंशन किए गए हैं जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स के रोल नंबर्स हैं। वन फिफ्टी नाइन यहाँ पे कट ऑफ गई है आउट ऑफ two twenty five marks. Two twenty five में से टू हंड्रेड मार्क्स आपके रिटन एग्जाम्स के हैं और ट्वेंटी फाइव मार्क्स आपके जो है वाइवा के हैं, यानी कि इंटरव्यू के हैं। उसका जो जनरल वेटिंग के भी यहाँ पे तीन रोल नंबर्स मेंशन किए गए हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं, कहीं आपका रोल नंबर्स ना हो इसमें। वन फिफ्टी एट इसकी जो कट ऑफ गई है। एससी कैटेगरी की ट्वेंटी फोर पोस्ट थी, ये एससी कैटेगरी के जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उसका तो वेटिंग है। B C A, B C A waiting, B C B, B C B waiting, E S M general, E S M general waiting, सभी की जो है सेलेक्टेड कैंडिडेट्स के रोल नंबर्स और वेटिंग वालों के रोल नंबर्स यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। साथ में इसके सामने जो है कट ऑफ कितनी गई है वो भी यहाँ पे मेंशन की गई है। तो सबसे कम कट ऑफ की अगर बात करें तो E S M S C waiting category के अंदर जो कैंडिडेट है ओनली सेवेंटी सेवन मार्क्स हैं उन कैंडिडेट्स के लिए। तो ये जो है सबसे कम मार्क्स हैं जो लोग इस भर्ती के लिए जो है सेलेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि वो अभी वेटिंग लिस्ट में है तो उनका हम कंफर्म नहीं कर कह सकते। लेकिन जो कंफर्म है तो उसमें देखिए आप one zero five ninety one marks वाला इसमें जो है सेलेक्टेड कैटेगरी में यहाँ पे रखा गया है। इसके अतिरिक्त कुछ अदर इन्फॉर्मेशंस भी है यहाँ पे जो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि E B P G category की सत्रह पोस्ट थी तो उनको होल्ड पर रखा गया था in compliance with honourable Punjab and Haryana high court के ऑर्डर्स थे जो कि सोलह पाँच दो हज़ार उन्नीस को। उसके बाद क्या मेंशन है कि E B P G category के जो कैंडिडेट्स थे except those who have availed the benefit of, जिन्होंने एज रिलैक्सेशन का बेनिफिट लिया था उनको छोड़कर बाकी सभी कैंडिडेट्स को जो है जनरल कैटेगरी में या जनरल वैकेंसीज में कंसीडर कर लिया गया है। उसका जो कोर्ट केस था, जिन कैंडिडेट्स ने कोर्ट केस किया हुआ था इस भर्ती के रिगार्डिंग, उनका जो रिजल्ट है वो अभी डिक्लेयर नहीं किया है। उसको जो है सील्ड कवर के अंदर या सील्ड लिफाफे के अंदर जो है वो रखा गया है। कोर्ट के अंदर ही उनका जो रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। एक पोस्ट जो है ई एस एम जनरल की कैटेगरी की वो भी अभी होल्ड पर है। तो ये अदर इन्फॉर्मेशंस है। आज का नोटिस है दस सात दो हज़ार बीस लेटेस्ट नोटिस है। HSSC की ऑफिशियल वेबसाइट्स पे जाके भी आप इस रिजल्ट्स को चेकआउट कर सकते हैं। तो एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन थी, एक गुड न्यूज़ थी सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि इस भर्ती से जुड़े हुए हैं और जो अभी फाइनली सेलेक्ट हो चुके हैं। अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही इस तरह के वीडियोस अगर पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो या इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो इस वीडियो में इतना ही। एक ऐसे ही नए वीडियो नए कंटेंट के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।